कि नमस्कार साथियों mcc classes में आपका स्वागत है आज हम पढ़ने वाले सामान विज्ञान का टोपिक गुरुत्वकशन का लेक्चर नमबर सेकंड तो आए स्टाट करते हैं अगर वीडियो अच्छा लगे साथियों तो प्लीज इसको लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों करेंगे ज्यादा बस डायरेक्ट ओनली पढ़ाई ठीक है तो आई स्टाट करते हैं सबसे पहले दोस्तों प्रस्ण आता है आपका गुरुत्वकशन में वह यह टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है आपको सर्च करना टेलीग्राम में केपिटल अक्षर में mcc classes व्यावरा ठीक है दोस्तों पहला प्रस्ण है यहां पे गुरुत्वकशन का कि किसके गुरुत्वकशन के कारण ज्वार भाटा में समुद्र का तल उपर उठता है यानि कि किसका गुरुत्वकशन जो काम करता है जिसके कारण जो समुद्र में ज्वार भाटा आते हैं दोस्तों है न तो यह चंद्रमा के गुरूत्वा कर्शन के कारण होता है प्रशने आपका किसके गुरूत्वा कर्शन के कारण ज्वार भाटा में समुद्र का तल उपर उड़ता है ठीक है तो किसके कारण उड़ता है चंद्रमा के गुरूत्वा कर्शन के कारण दूसरा प्रस्ण आता है कौन सा प्रक्रम गुरुत्वा कर्शन पर निर्भर करता है ठीक है तो यह समवहन करता है यह अपन पहले भी पढ़ चुके दोस्तों जैसे अपन उपर उठते हैं उस टाइप से ठीक फिर आएगा तीसरा प्रस्ण कि वर्षा का होना और हीम पात होन ठीक है अगला प्रस्ण आता है जब एक सेव पेड़ से गिरता है तो दोस्तों यह क्या करते हैं जैसे पेड़ से सेव गिरा का गिरेगा प्रत्वी पर गिरेगा दोस्तों है ना जैसे प्रत्वी पर गिरेगा तो यह दोनों आपस में बल लगाते हैं अपनी तरफ कैसे प्रतवी सबी चीजों को अपनी और खीशती है क्यों खीशती है प्रतवी है जितनी भी जीज़ें प्रतवी पर प्रतवी अपने और खीशती है क्यों खीशती है क्योंकि प्रतवी पर क्या है दोस्तों गुरुत्वी बलके कारण यह सभी चीज़े प्रतवी पर टिक हुई है अगला प्रस्न आता है गुरुत्व का वेश्विक नियम किसने प्रतिपादित किया तो गुरुत् कर कि अपड़ाता दोस्तों कि पलाएन वेक के बारे में पड़ाता अगर अपने फ्त्तर फेका 11 डब लोग किलो joke में परतिस के स्पिट सब् Effects वह पत्तर नहीं गया प्रत्वी से अपन्ने फेका देखण लोग इतनी इतनीम इतनी स्पिट जाता है दोस्तों ठीक है फिर आता है एक मनुष्य का प्रत्वी पर 480 न्यूटन क्या है दोस्तों 480 न्यूटन भारे तो उसका भार चंद्रमा पर कितना होगा ठीक है यह प्रस्ण आप से पूचा गया है यह निम्रिकल भी आते हैं आपको याद रखना है जैसे कि प्रत्व के भाईका 1-6 वहार रहता है चंद्रमा पर तो प्रत्वी पर वरतमान में कितना है दोस्तों 480 न्यूटन थीक है तो चंद्रमा पर पुछा है उसने रहरे 340 कितना होगा? तो यह होता है 1 u6 नि आपका अनसर आए नाप अगर यही बात पूछ लेता हो कि चंद्रमा पर साव है ना 480 न्यूटन चंद्रमा पर है मतलब 400 न्यूटन मान लेते हैं ताकि करने में आसन रहेगी यह कहां पर आपका चंद्रमा पर दे देता और पूछता प्रत्वी परभार कितना होगा तो यह हो जाता दोस्तों 6 गुन यह नियूमरी का लाते हैं आपको याद रखना है प्रत्वी का जो भार है चंद्रमा का जो भार है प्रत्वी के भार का एक बटे 6 गुना है ठीके दोस्तों अगला प्रसना आता है जब एक बोल को उपर फेका जाता है तो गुरुत्वा कशन बल किस दिशा में लगेगा य इसको वापस खीचने की कोशिश कर रहा है तो इसी साब से आपको याद रखना है दोस्तों ठीके तो का लगेगा बोल अकर उपर जारी तो नीचे की तरफ लगेगा और नीचे जारी तो कुछ नहीं बढ़ जाना है ठीक है यह आपके कुछ प्रस्ण है दोस्तों अगर मेर लेक्चर अच्छा लगाना तो इसको जरू शेर कीजिएगा धनिवास साथिए कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा